कुछ दिन पहले मैंने साड़ी स्टाइलिंग के बारे में एक वीडियो डाला था, आज मैं उसका पार्ट टू लेके आई हूँ क्योंकि कुछ बेसिक पॉइंट्स कवर नहीं हो पाये थे, जो मोस्टली हम कर देते हैं इग्णोर और नजार आने लगते हैं ओल्ड फैशन, त मैं वीडियो बनाती हूँ फैशन, ब्यूटी एंड हेल्स पर, अगर आपको ऐसे वीडियो देखना पसंद है तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को कर दीजे लाइक और जिनको जरूरत है उनके साथ शेयर भी जरूर करिए और देखिए आप लो को हिट करना बिल्कुल मत बूलिए जिससे की जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँगी आपको पता चल जाएगा, सारी स्टाइलिंग के बारे में जो मैंने पार्ट वन वीडियो अपलोड किया था उसको जरूर देखिएगा, आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हो यह कोई hard and fast rule नहीं है, कि भी कुछ tips हो या suggestions हो सारी स्टाइलिंग के बारे में तो वो भी आप comment box में बता सकते हैं, मैं अन्तिजार करूँगी आपके comment का, tip number है सारी के साथ कैसा make-up करें उसके बारे में, तो अगर आप दिखना चाहते हैं यंग तो सारी के साथ make-up कम ही अपर लिड पर ही आई लाइनर लगाएं वो जाद अच लगेगा। और अगर अगर आई-लाइनर लगाने में बहुत ज़द एक्सपार्ट नहीं हैं, तो मैं यही सज्जेस्ट करूँगी, कि आप जो पैंसिल लाइनर का उपियोग करें, वो जाद अच रहेगा। चाह लह और इसी को आईशेडव में भी यूज कर लेते हैं, वो जादा नेचुरल लगता है, और कॉस्ट एफेक्टिव भी है, हमको तीन-तीन चीजे नहीं खरीदना पड़ती हैं, तीन-तीन चीजें केरी भी नहीं करना पड़ती हैं, अगर मेकप में प्रो नहीं हैं, तो मैं पॉंट्स पर लगाईए, यहां पर और कान के पीछे, ऐसे ऐसे रब करलीजे, और यहां पे भी रब करलीजे, यहां पर अगर परफ्यूम लगाते हैं तो वो ज्यादा देटक तक पिका रहता है, साळी पर परफ्यूम लगाएंगे तो साळी खरा भी हो सकती है, और इस कॉंपलेक्शन को एनहेंस करने के लिए मैं टिप देती हूं कि आप एक ब्राइट कलर के लिप्सचेट का यूज करिए जो आपके स्किन टोन से मैच करता हो सेकेंड पॉइंट है कि साडी के साथ कौन सा हेरस्ट्राइल अच्छा लगता है साडी के साथ जूडा या बन सबसे जाद अच्छा लगता है इसको मैसी भी रख सकते हैं कैजूल या सेमी फॉर्मल लुक में खुले बाल भी अच्छे लगेंगे आप इस तरह से भी कर सकते हैं कि आगे ट्विस्ट करके और पीछे की तरफ बालों को टाई करके और पीछे के बाल खुले रख सकते हैं मैसी साइट चोटी भी अच्छी लगती है साडी के साथ कुछ अच्छी हैर एक्सेसरी का कलेक्शन भी रखिए जो सिंपल हैर स्टाइल में भी चार चांद लगा दीती है जैसे सिंपल जूड़ा बनाके और साइड में फैंसी कॉम्स आती हैं जिसमें फ्लार होते हैं या फिर कुछ एमबैलिश्मेंट होता है उसको लगा सकते हैं इससे आपका सिंपल सा जूड़ा भी बहुत सुंदर लगने लगेगा लेकिन यहां भी हमको कंट्रोल करना है यह नहीं कि जड़ाओ हमने क्लच भी लगा लिया चोटा सा और यहां से फिर से जड़ाओ पिंस लगा ली या तो आप पिंस लगाईए या फिर क्लच लगाईए कोई ओकी अक्सेसरी कर इस्तेमाल कर लिए जड़ा अगर अप अपको अपकी बालों किस्टाइल में चार चांद लग जाएंगे कुछ डॉनट और जूड़ा मेकर क्लिप भी रखिए और इनकी प्रैक्टिस करते रहिए जिससे आप जब कभी फंक्शन में जाने वाले हों, तो आसानी से अपना जूड़ा बना सकें, जूड़ा अगर आप मैसी नहीं बना रहे हैं, तो एर स्ट्रे का एस्टेमाल जरूर करिए, जिससे कि आपका जूड़ा एकदम नीट और क्लीन नजर आए, अगर आप ट्रेडिशनल लुक बना रहे हैं, तो गजरे की अक्सेसरी के स्टेमाल भी करिए, जो कि आजकल काफी इजीली अवेलेबल है, जो गजरा होता है, वो तो अगर गर्मी में हम लगाते हैं, तो एकदम मुर्जा जाता है, बस ये ध्यान रखिए कि जो भी अक्सेसरी आप खरीदें, वो भले ही कम हो, लेकिन कि क्वालिटी अगर अच्छी होगी, तो एक तो वो काफी समय तक चलेंगी, और कॉमन भी नहीं होगी, और सुन्दर तो होगी, थर्ड पॉइंट में मैंने कवर किया है, जोलरी, जोलरी भी बहुत वास्ट टॉपिक है, लेकिन इसको भी मैं कुछी बेसिक पॉ और अगर सिल्वर वर्क है हमारी साडी में, तो डामंड जोलरी जाद अच्छी है, इस तरह की साडीयों के साथ, जिसमें गोल्ल और फिर सिल्वर वर्क हो उनके साथ आप अच्छी लगथा होगा, आप उक्सिडाइस ज्वर्री को अवोवईट करें तो जाद अच्छा पर्सनली मुझे अच्छा नहीं लगता है वो लेकिन गोल्ट में जो पर्ल स्टड़िट होते हैं ऐसी ज्वैलरी वो टेंपल ज्वैलरी भी होती है और जैपुरी ज्वैलरी भी बहुत अच्छी लगती है परल वाली उसको भी आप ट्राई तरिये अगर आप एकदम यंग औ आप पतली गोल्ड की बैंगल्स पहन सकते हैं दो या फिर चार क्योंकि अगर हम कलाईयों में ज्यादा कुछ पहन लेते हैं तो फिर स्टेटमेंट रिंग जो कि आजकल लेटेस्ट फैशन ट्रेंड है वो नहीं पहन पाते हैं कि काफी सारी चूडियां भी पहन ली और स्टेटमेंट रिंग पहनना चाहते हैं तो या तो आप कड़ों का इस्तेमाल करिए या फिर स्लेट भी पहन सकते हैं वो भी अच्छा लुक देता है लेकिन काफी सारी चूडियों के साथ बड़ी बड़ी रिंग्स अच्छी नहीं लगते हैं उससे अम एकदम ओल्ड C us wear करते हैं उसकी जगए आप कुछ नहा ट्राइ कर सकते हैं जैसे हां जासी कि mojdi सुझी के साथ इसके साथ लुड़ी के सांथ ब्लॉच हील वाले सेंडल चु अपटे करिए स्पाइडियों कि उसमें एक श Дफंड जाती है और फट जाती है आजकल तो आपने देखा हुगा कि सेलेब्रिटीज साडी के साथ लोफर्स भी ट्राइ कर रहे हैं और वो अच्छे लगते हैं आप भी एक्सपेरिमेंट के तौर पर कैस्वल लुक के लिए लोफर्स ट्राइ कर सकते हैं यह नाकेवल दिखने में बहुत स्टाइलिश होते है काफी कमफर्टेबल भी होते हैं मैं अपनी बात करूं तो मैं ऐसे ही फुट्वेयर सेलेक्ट करना पसंद करती हूं जिनको जादा मेंटनेंस की जरूरत ना हूँ 5th point है handbags कैसे handbags हैं जो साडी के साथ अच्छे लगते हैं इस बारे में बात करेंगे लेकिन पहले इस बारे में बात कर लेंगे कौन से handbags हैं जो साडी के साथ बिल्कुल अच्छे नहीं लगते हैं तो number 1 पर है ऐसे shoulder bag जिनमें double strap होता है और जो size में भी बड़े होते हैं वो जो ओल्ड फैशंड और देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगते हैं अगर ज्यादा सामान आपको करना है तो अपने बैग में मत भरिये और अगर भर भी रहें तो फिर उसको हाथ में पकड़िये यहां पर टांगने की बजा है इसके बाद तोट बैग सी साडी के तो वो हमारे लुक में एक बड़ा सा वॉल्यूम क्रियेट कर देते हैं साइट में तीसरे बैग जो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है साडी के साथ करना वह है ऐसे बैग जिन में कोई स्ट्रक्चर नहीं होता है अब बात करते हैं कि साडी के साथ कौन से बैग से अच्छे में अवेलेबल है इनमें भी काफी सामान आ जाता है हमारा मुबाइल आ जाता है पावर बैंक आ जाता है हैंकी आ जाता है एकाद लिप्स्टिक आ जाएगी और काड़ होल्डर आ जाएगा और गॉगल स्पीस में बन जाते हैं तो इतना सफीशेंट है सामान कैरी करना अग आपको feminine look देते हैं, ऐसे sling bags जिनकी adjustable chain हो आप ले सकते हैं, इस तरह से छोटी भी हो जाती है, और अगर आपको लंबा करके टांगना है, तो ऐसे भी आप carry कर सकते हैं, अगर आप इतना छोटा bag carry नहीं करना चाहते हैं, कुछ जाता सामान प्रखना है, तो आप ऐसे ही sling में थोड़ा साइज का bag ले सकते हैं, जिसमें आपका सामान बन जाए, और लेकिन बस वही ध्यान रखिए कि एक proper structure हो, जैसे कि मेरे bag में है कि proper structure है, कई बार यहां पर भी studs लगे होते हैं, जिससे कि कहीं पर भी हम पर्स को रखते हैं, तो वो clean रहता है, मिंत्रा पर बहुत अ साडी के साथ बहुत अच्छी जाती हैं, और अपनी साडी के साथ आप इसको कस्टरमाइज भी करवा सकते हैं, साडी का थोड़ा सा फैब्रिक आप पोर्टली में लगवा देंगे, तो वो आपकी साडी से बिल्कुल मैच कर जाएगा, इसी तरह से, ऐसे जो clutch होते हैं, यह मैंने अमेजन से लिया था, और यह भी काफी अफोड़िबल है, और काफी अच्छा लगता है साडी के साथ, इसके अंदर भी ऐसी चेन दी गई है, इससे अगर मैं चाहूँ तो इस चेन के साथ इसको टांग भी सकती हूँ, ऐसा नहीं है कि मुझे केवल हाथ में ही इसको इसको टांग भी सकते हैं, तो इस तरह के क्लाच आप ले लीजिए, जो कि काफी अफोड़ेबल कॉस्ट में है, अगर आप चाहें तो उनको ले सकते हैं, I hope अब आपको काफी कुछ क्लियर हो जाएगा, कि हमको कैसे स्टाइल करना चाहिए, जो हमें यंग दिखाए और आप टूटेटेड रह सकें, हर छोटी छोटी डिटेल को कवर करने की कोशिश की है, क्योंकि छोटी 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 चीज़ें ही है, बड़ा डिफरेंस क्रियेट कर देती हैं हमारे लुक्स में, तो अगर वीडियो जरा सा भी अच्छा लगा हो, तो प्लीज सब्स्राइब कर लिजे, वीडियो को लाइक कर लिजे, और एक प्यारा सा कमेंट छोट कर जाईए, और जिनको जरूरत है उनको भी शेयर करिए, तो आज की बातचीत का सफर यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, बाई बाई